तो मेन मेन बात हमने समझ ली कि क्या है सेटअप किस तरह करना है, बट नतीजों के बाद भी हम कहते हैं कि कंपनी ने आ, क्या कहा, आगे का आउटलुक क्या है, ये सब क्या होता है? बेसिकली नतीजे आ जाएं उसके बाद क्या परफॉर्मेंस देखनी है।
देखो, कई बार क्या होता है कि लोगों को ये रहता है कि अरे रिजल्ट आगे, रिजल्ट तो अच्छे थे, स्टॉक गिर गया, रिजल्ट तो खराब थे, स्टॉक बढ़ गया।
हम्म स्टॉक गिर गया।
तो पहली चीज तो रिजल्ट को और स्टॉक की प्राइस को एकदम वन ऑन वन कोरिलेशन ना करें, क्योंकि रिजल्ट के पहले स्टॉक कितना तेजी या मंदी दिखा चुका है, कितना उन रिजल्ट के बारे में ऑलरेडी जान चुका है, उस हिसाब से एक्शन हो गया है।
हम्म
फॉर एग्जाम्पल, कोई स्टॉक का रिजल्ट के पहले भाग चुका है बहुत और लोगों को अंदाजा है कि बढ़िया रिजल्ट आएंगे, उससे पहले उसने खरीद रखा है, रिजल्ट आए भी बहुत शानदार, लेकिन उनको तो बेचना है ना।
हाँ।
तो इसलिए रिजल्ट के पहले और रिजल्ट के बाद के एक्शन को आपको प्राइस एक्शन के साथ भी देखना होगा।
हम्म समझ गया।
सिर्फ अच्छे रिजल्ट और भाग जाए जरूरी नहीं है और खराब रिजल्ट पर बढ़ जाए ऐसा भी जरूरी नहीं है।
हाँ। हम्म
कभी कभी कई बार ऐसा होता है ना कि एकदम सब लोग चौंक जाता है, अरे ये क्या हो गया, उल्टा कैसे हो गया, तो उल्टा होने की ये वजह।
यस एग्जैक्टली।
दूसरी बात जो सबसे इंपॉर्टेंट है रिजल्ट के बाद की, मैनेजमेंट की कमेंट्री, कि मैनेजमेंट आगे के लिए बोल क्या रहा है।
हम्म राइट।
कुछ मैनेजमेंट गाइडेंस देते हैं, कुछ नहीं देते हैं।
हम्म हम्म
जो गाइडेंस देते हैं उनको उनके नंबर्स पे भी देखिए, लेकिन जो गाइडेंस नहीं देते हैं उनको उनके शब्दों पर, उनके हाव भाव पर, बॉडी लैंग्वेज पर, कॉन्फिडेंस पे जज करिए।
हाँ। हम्म राइट।
ये दम दिख रहा है कि नहीं दिख रहा है, है ना, ढीला तो नहीं लग रहा, है ना, बोलने में कॉन्फिडेंस है, हाँ वो अनऑफिशियल गाइडेंस है और कॉन्फिडेंस है कि नहीं है, तो वो देखना बहुत जरूरी है आ, कि मैनेजमेंट कितना मजबूत है।
हाँ। करेक्ट। अनऑफिशियल गाइडेंस हो गई है। हाँ। हम्म कितना कॉन्फिडेंट है।
बोलेगा अरे जैसे पूछ लिया, देखो यूएस यूएस में रजिस्ट्रेशन चल रहा है आपके, कोई फर्क नहीं, हमारे पास बहुत काम है, तीन साल का काम है, हमें फर्क नहीं पड़ता, और इंडिया में बहुत ज्यादा है, मतलब आ गया गाइडेंस आपका, है ना।
हम्म हम्म समझ गए। हम्म
दूसरी चीज तो गाइडेंस इटसेल्फ है जो आमतौर पर IT कंपनियां देती है कि भाई हम कितना कमाएंगे, क्या करेंगे, क्या करेंगे, तो वो गाइडेंस दूसरा सबसे इंपॉर्टेंट होता ही होता है।
IT companies देती हैं।
कुछ कुछ कंपनियों के केस में ऑर्डर बुक बड़ी इंपॉर्टेंट है। For example L N T जैसी कंपनियां हुई तो उनके पास कितने ऑर्डर पड़े हैं, क्योंकि आप है ना ये देखते हो अगले पांच सात दस साल के लिए काम है ना इनके पास।
yes sir, बिल्कुल। हाँ।
अब एल एन टी है तो आपको एग्जीक्यूशन पे तो ज्यादा सवाल होते ही नहीं है, धंधा मिल रहा है कि नहीं,
जी, वो तो करते ही रहते हैं। हाँ, आगे क्या मिलेगा। हाँ।
तो अगर धंधा उनके पास है वो तो कर ही लेंगे ना, उनको तो आता है।
हम्म फिर तो करेंगे।
सो, इसलिए कई कंपनियों में आपको ऑर्डर बुक देखना है और ऑर्डर बुक आगे किस तरीके, अब फॉर एग्जांपल अभी सारे डिफेंस स्टॉक क्यों भागे, सबको समझ में आ गया आत्मनिर्भर भारत में बहुत सब कुछ यही बनने वाला है, ऑर्डर बुक मजबूत होगी, तो आपको ऐसी कंपनियों में डिफेंस कंपनियां हुई, ये इंफ्रास्ट्रक्चर कंपनियां हुई, इनमें आपको ऑर्डर बुक भी देखने की, रोड बनाने वाली कंपनियां हैं, इनके पास कितने ऑर्डर पड़े ये देखना होगा।
यस। हम्म ऑर्डर बुक देखनी है। हम्म
और इन सबके साथ साथ जो एक सबसे इंपॉर्टेंट चीज है जो रिजल्ट से जुड़ी नहीं लेकिन रिजल्ट के साथ ही देखने वाली भी होती है और जिसकी वजह से स्टॉक ऊपर नीचे होता है, वो वैल्यूएशन है।
हम्म हम्म
हर स्टॉक एक भाव से अच्छा है और किसी एक भाव पर खराब है।
राइट,
अब वैल्यूएशन किसी को अच्छा लग सकता है, किसी को महंगा लग सकता है, वो आपका मेरा अपना अपना आउटलुक अच्छा हो सकता है।
एब्सोल्युटली
आपको 30 के मल्टीपल पर आईटी स्टॉक सस्ते लग सकते हैं, मुझे 20 पे भी महंगे लग सकते हैं, वो अपना अपना व्यू है।
हो सकता है। हम्म।
लेकिन अल्टीमेटली आपको रिजल्ट्स देखने के बाद उस स्टॉक के वैल्यूएशंस चेक करने चाहिए कि भाई ये वैल्यूएशन इंडस्ट्री के मुकाबले में, कंपनी की पुरानी परफॉर्मेंस के मुकाबले में, कंपनी को अब तक जो हिस्टोरिकली जितने वैल्यूएशंस मिलते आए हैं उसके सामने, ये सारी एडवांस रिसर्च है थोड़ी, जो आप जितना घुसेंगे, देखो ये महासागर है, जितने गोते लगाएंगे उतना मजा आएगा, जितने गहरे जाएंगे उतने अच्छे मोती ढूंढ के लाएंगे।
राइट, करेक्ट,
तो रिसर्च तो अनलिमिटेड है। आधा घंटे में हमने कोशिश की कि रिजल्ट सीजन को आपको बेसिक चीजों को अच्छे से समझा दें।
जी,
अगर इसके बाद भी हमारे दर्शकों की डिमांड होगी कि कुछ और एक्स्ट्रा और कुछ बढ़िया और समझना चाहते हैं, हम और लेकर आएंगे। लेकिन ब्रॉडली रिजल्ट सीजन को आप इस तरीके से देखिए, आपका काम हो जाएगा। अब आपको है ना वो मतलब किसी का उंगली पकड़ने की जरूरत नहीं पड़ेगी, खुद समझदार बन जाएंगे।
जी। और थोड़ा कोशिश करिए, एक्सचेंज पर जाइए, खोलिए नंबर्स निकालिए।
हाँ, मेहनत करो, रिजल्ट सीजन में देखो, जैसे एक्सचेंज पे आप खुद निकाल के देखो, मैंने ebita निकाला और फिर Zee Business से कंपेयर करो, मेरा सही आया कि नहीं।
हाँ। हाँ, करेक्ट, बिल्कुल
फिर अगर नहीं आया तो आप चेक करके देखो, पांच सात दस बार करेंगे, आप बोले अरे अब मुझे जरूरत ही नहीं, मैं खुद ही कर लूंगा।
देखो आ जाएगा। हम्म, बिल्कुल। और वैसे तो हर नतीजे को समझाने के लिए तो आप हैं ही।
तो वो एक अलग बात है। देखो समझाने के लिए तो दीप हमें हम जिंदगी भर थोड़ी रहेंगे, सबको अपने आप खुद सीखना आना चाहिए।
हाँ, इंटरप्रिटेशन तो हम करेंगे। हाँ, करेक्ट, हम्म, बिल्कुल।
ये हमारी कोशिश है कि लोग अपने आप सीखें।
चलिए, तो आशा है कि आपको इससे मदद मिली और आगे जाकर आप भी ट्राई करिए समझने की, और कोई भी सवाल हो तो प्लीज हमें भेजिए, हम उसके भी जवाब देंगे। बट फिलहाल बहुत बहुत शुक्रिया अनिल जी इस results ki pathshala के लिए। अर्निंग सीजन चल रहा है, आशा करेंगे कि आप सब अब यहां से सीखकर खुद भी इसे अपनी डेली इन्वेस्टिंग और ट्रैकिंग हैबिट में अप्लाई करेंगे। बहुत बहुत शुक्रिया।